नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. कार्तिक माह चल रहा है और कार्तिक के महीने में बहुत सारे पर्व हैं। ऐसे में धनतेरस और दीपावली जो पूरे साल हम इंतज़ार करते हैं इन दिनों का, तो ऐसे में माँ लक्ष्मी को मनाने के लिए एक छोटा सा प्रयोग। लेकिन जब आप धनतेरस के दिन तमाम तरह की वस्तुएँ खरीदते हैं तो आपके मन में ये दुविधा चल रही होगी कि झाड़ू कब खरीदें, क्या धनतेरस के दिन खरीदना सही रहेगा, क्योंकि धनतेरस के दिन आप जो भी खरीदते हैं तेरह गुना फल देता है। तो क्या धनतेरस के दिन खरीदा जाए झाड़ू या फिर दीपावली के दिन? अगर आप झाड़ू जब भी खरीदें तो झाड़ू के साथ सबसे पहले क्या करें, पुराना झाड़ू कब फेंकें और नया झाड़ू कब से शुरू। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार झाड़ू न सिर्फ हमारे घर की गंदगी को दूर करता है, बल्कि हमारे जीवन में आ रही परेशानी, गरीबी, दरिद्रता को भी बाहर निकालता है। घर परिवार में सुख, समृद्धि और खुशियां लाता है। पौराणिक शास्त्रों में कहा गया है, जिस घर में झाड़ू का अपमान होता है वहाँ धन हानि जरूर होता है, क्योंकि झाड़ू में धन की देवी माँ लक्ष्मी का वास माना गया है। आज हम आपको झाड़ू से संबंधित कुछ खास बातें बताएंगे। कब खरीदें, कब हटाएं और झाड़ू सबसे पहले कहाँ लगाएं और किस तरीके से लगाएं कि जीवन में खुशियाँ चली आएं। देखिए, झाड़ू के बारे में कुछ खास बातें जो आपके लिए जानना बहुत आवश्यक है। झाड़ू को कभी भी घर से बाहर या छत पर मत रखिए। दिन में रख सकते हैं आप, धोकर सूखने दीजिए, लेकिन रात में बिल्कुल भी मत कीजिए। यानी खुले आसमान के नीचे झाड़ू मत रखिएगा, वरना लक्ष्मी का अपमान होगा। ऐसा करने से आपके घर में चोरी होती है, व्यापार स्थल में चोरी होती है। इसीलिए आपको झाड़ू खासकर खुले जगह में रात के समय मत रखिए। जब भी रखिए कहीं पर आप ढक कर रखें या छायादार जगह में रखें। झाड़ू को हमेशा छिपा कर ही रखना चाहिए। जैसे आप अपने धन को छिपा कर रखते हैं ठीक वैसे ही। अब ये नहीं कि कहीं भी पड़ा हुआ है, आते जाते लोगों की नज़र झाड़ू पे पड़ रही है, ये अच्छा नहीं होता। तो जहाँ भी रखें झाड़ू को ढक कर रखें और आते जाते लोगों का नज़र ना पड़े। कभी भी झाड़ू से किसी को भी नहीं मारना चाहिए, चाहे वो जानवर हो, पशु पक्षी हो, चिड़िया हो, कीड़े मकोड़े हो, क्योंकि झाड़ू मारकर आप खासकर जानवर को भूल कर भी ना भगाएं, किसी को भी नहीं, ये अच्छा नहीं माना जाता। आपके अच्छे दिन कभी भी खत्म ना हो, इसके लिए गलती से भी आप झाड़ू को पैर मत लगाइए। अब ये नहीं कि साइड में झाड़ू है आप पैर से उसको और साइड कर रहे हैं, ऐसा मत कीजिएगा, ये अपमान होगा। और अगर भूल से झाड़ू में पैर सट भी जाए तो प्रणाम करके क्षमा मांग लें, नहीं तो लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है, आपके घर से चली जाती है।
और घर परिवार से जब आपके घर से लोग जाते हैं बाहर, जैसे कि बच्चे स्कूल चले गए, पति ऑफिस चले गए, तुरंत से झाड़ू मत लगाइए। कम से कम 10 मिनट 15 मिनट इंतजार करें, कुछ और आप काम कर लें इस बीच, उसके बाद ही झाड़ू लगाएं तो अच्छा है, नहीं तो ये अपशकुन माना जाता है। ऐसा करने से जो भी व्यक्ति घर से बाहर निकले हैं उनको बेवजह परेशानियां होती हैं और सफलता मिलती है। तो झाड़ू के बारे में कुछ खास प्रयोग भी किए जाते हैं और झाड़ू हमारे जीवन की खुशियों को बढ़ाता है। आपको पता है, झाड़ू का गुप्त दान भी किया जाता है। दुनिया भर में कई लोग ऐसे हैं जो टोने टोटके पर यकीन रखते हैं और इन्हें अपनाकर तकलीफें भी भगाते हैं, धन की मुश्किलें भी दूर हो जाती है। कभी-कभी किसी बहुत बड़े तंत्र मंत्र यंत्र की आवश्यकता नहीं होती, बस छोटा सा काम कीजिए और जीवन में खुशियां लौट आती है। अगर आप माँ लक्ष्मी की कृपा चाहते हैं तो अपने घर के आसपास किसी भी मंदिर में ब्रह्म मुहूर्त में एकादशी तिथि या गुरुवार के तिथि या शुक्रवार के तिथि के दिन कर सकते हैं आप। तीन झाड़ू या एक झाड़ू का गुप्त दान करें और सिर्फ आपको दान ही नहीं करना है, सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग जाकर पूरे मंदिर की सफाई करें और झाड़ू वहीं पर छोड़कर चले आएं। झाड़ू दान करने से मंदिर में धन लाभ होता है, लेकिन व्यक्ति विशेष को भूल कर भी झाड़ू का दान मत कीजिए। तो अगर दिन शुभ योग शुभ दिन में आप करते हैं तो आपके घर में अस्थाई लक्ष्मी का वास होता है। बस ये करना है कि आप एक दिन पहले ही झाड़ू खरीद कर ले आइएगा। लेकिन सवाल ये भी है, कई बार क्या होता है, आप नए घर में प्रवेश कर रहे हैं तो आप नई झाड़ू लेकर ही अंदर जाइए, लेकिन पुराना झाड़ू फेंकिए मत, बाद में उसको भी घर ले आइएगा और घर में लाने के बाद एक दो दिन यूज करें, उसके बाद ही हटाएं तो बढ़िया है। झाड़ू से संबंधित बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो जीवन की परेशानियों से बाहर निकालता है। तो चलिए जानते हैं। देखिए, सूर्यास्त होने के बाद भूल कर भी घर में झाड़ू मत लगाइए, इससे लक्ष्मी रूठ जाती है। और सूर्यास्त यानी कि संध्या का जो समय होता है, तो उस समय झाड़ू भूल कर भी ना लगाएं। अगर आप वास्तु की बात करें हम, तो आप अपने घर में झाड़ू एक ही जगह पे रोज रखें। ये नहीं कि आज यहाँ रख दिए कल वहाँ रख दिए, ऐसा मत कीजिएगा, नहीं तो आर्थिक मुश्किलें परेशान करेगी। अगर आप सपने में झाड़ू देखते हैं तो इसका मतलब भी ये होता है कि धन की मुश्किलें परेशान करने वाली है। आपके घर में कुछ झाड़ू ऐसी है जो बहुत पुरानी है, यूज नहीं हो रहा है, तो उसको हटा दीजिए। टूटे फूटे हुए झाड़ू या टूट टूट कर गिर रहा है ऐसा झाड़ू यूज ना करें, नहीं तो इससे भी धन का लॉस होता है। पर झाड़ू कब फेंकें और कब खरीदें?
हमने आपको बताया कि मंदिर में आप झाड़ू किस दिन दे सकते हैं दान, लेकिन क्या आपको पता है कि झाड़ू खरीदने के भी नियम होते हैं? तो देखिए, चूंकि झाड़ू माँ लक्ष्मी का प्रतीक है, इसीलिए खराब झाड़ू या पुराना झाड़ू भूल कर भी गुरुवार और शुक्रवार के दिन घर से मत निकालिए, नहीं तो माँ लक्ष्मी चली जाएंगी। गुरुवार के दिन भगवान श्री हरि का दिन है और शुक्रवार माँ लक्ष्मी का दिन है, तो झाड़ू निकालने से भगवान रुष्ट हो जाते हैं, चले जाते हैं। इसीलिए आप इन बातों का ध्यान रखें। झाड़ू खरीदने के लिए सबसे अच्छा दिन मंगलवार और शनिवार होता है। ऐसा करने से घर में आर्थिक स्थिति में सुधार आता है, संपन्नता आती है। और झाड़ू अगर कृष्ण पक्ष में आप खरीदें तो अच्छा होता है। अब कृष्ण पक्ष क्या होता है? पूर्णिमा के बाद जैसे भी कोई कोई भी महीना खत्म होता है तो पूर्णिमा तिथि नया महीना शुरू हो जाता है। तो जो पंद्रह दिन है पूर्णिमा के बाद से अमावस्या के बीच का जो वक्त है वो कृष्ण पक्ष है। मान्यता है कि इस समय झाड़ू खरीदें तो बहुत अच्छा होता है। और झाड़ू को भूल कर भी अपने बेड के नीचे मत रखिएगा, नहीं तो आपके जीवन में कलह कलेश परेशानी बढ़ जाएगी, क्योंकि झाड़ू नकारात्मक एनर्जी को बाहर करता है तो कहीं ना कहीं उसमें निगेटिव एनर्जी होता है, तो ये चीज़ें आपको परेशान कर सकती है। इसीलिए भूल कर भी बेड के नीचे झाड़ू ना रखें। तो झाड़ू के संबंधी एक और बातें हैं, पुराना झाड़ू आखिर कहाँ फेंकें, ये भी बात है। देखिए, जब भी आप घर में धन की कमी नहीं होगी, अगर छोटे-छोटे उपाय आप कर लेते हैं तो पुरानी झाड़ू को आप शनिवार, अमावस्या, होलिका दहन, ग्रहण के बाद अपने घर से निकाल सकते हैं। और इस दिन पुरानी या टूटी झाड़ू को अपने घर से बाहर निकालते हैं तो माना जाता है घर में दरिद्रता, नकारात्मक शक्तियां अपने आप झाड़ू के साथ चली जाती है और घर में सुख शांति आ जाती है। अगर आपके घर में झाड़ू बहुत टूट गया है, पुराना हो गया है, तो फेंकने के लिए भी इन्हीं दिनों का चयन करें। ऐसे जगह फेंकें जहां उस पर कोई पैर ना रखें। याद रखिए, शनिवार, अमावस्या, ग्रहण के बाद झाड़ू निकालना सबसे शुभ होता है। लेकिन भूल कर भी एकादशी, गुरुवार, शुक्रवार और लक्ष्मी पूजन के दिन झाड़ू घर से मत निकालिए, नहीं तो आपके जीवन में परेशानी आएगी, माँ लक्ष्मी रूठ कर चली जाएंगी। तो इन बातों का आप ध्यान रखिए। उम्मीद है आप समझ चुके होंगे झाड़ू कब लगाना है। झाड़ू लगाना चाहिए अर्ली मॉर्निंग, सूर्यास्त के बाद तो नहीं लगाना है, लेकिन आप भोर के समय झाड़ू जरूर लगाएं। अब सवाल ये है कि धनतेरस के दिन ही झाड़ू खरीदा जाएगा, और जब झाड़ू खरीद कर लाइए, जब आप शाम में पूजा करेंगे तब झाड़ू की भी पूजा कीजिएगा। और झाड़ू में एक सफ़ेद धागा या सफ या मौली धागा बांध दें, और इसके बाद आप झाड़ू में हल्का सा कुमकुम यानी रोली और अक्षत डालें और फिर धूप दीप दिखाएं। इस झाड़ू को आप नियमित रूप से व्यवहार तो करेंगे, लेकिन दीपावली के अगले दिन जब आप दरिद्रता को बाहर करेंगे, लक्ष्मी को अंदर करेंगे, तब पुराना झाड़ू फेंकिएगा। उसके पहले झाड़ू को मत फेंकिएगा, क्योंकि ये समय फेंकने का सही नहीं रहेगा।
जाएंगी। और जो दीपावली है, धनतेरस का दिन है, रात में सोने के पहले झाड़ू के नीचे थोड़ा सा जीरा रख दीजिएगा और अगले दिन जब जब आप सफाई करें तो इस जीरा को बाहर कर घर से बाहर निकाल दें। आप चाहें तो घर में एक चुटकी जीरा छिड़क दें। इससे क्या होगा, लक्ष्मी स्थिर हो जाएगी, जीवन की मुश्किलें कम होंगी। करके देखें, हंड्रेड परसेंट लाभ होगा। तो उम्मीद है आप समझ चुके होंगे झाड़ू कब खरीदना है और कब यूज करना है और कब पुराना झाड़ू हटाना है। तो हम आपसे विदा लेते हैं। धनतेरस और दीपावली दोनों ही आप अच्छे से मनाएं, सेफ रहें, सुरक्षित रहें। हर हर महादेव। धन्यवाद।